हेलो गाइस वेलकम बैक तो आर यूट्यूब चैनल तो हमने एक मेटल कार मंगाई थी जो आज ओडर हो चुकी है तो आज हम इस पर रिव्यू करने आला है पहले हम इसके अन्बॉक्सिंग करेंगे तो चलिए तो गाइस जैसे कि आप देख सकते हैं हमने इसके अन्बॉक्सिंग कर दिये और एक रेड कलर की हैवी मेटल कार है इसलिए इसका प्राइस भी ज्यादा है तो हम इस पर रिव्यू देंगे अभी मैं आपको इसके फीचर के बारे में बताऊंगा पहले हम इसके साइस पर आ ज सेल की जगरत होती है जो इसके लाइट को जला देता है मैं यहां पर आपको दिखाता हूँ यह इसकी लाइट से जो इसको अन करने में चल जाती है अब यहां पर आप सेल को देख सकते हो इसके जस्ट ऊपर कंपणी ने एक की प्रोवाइड कर रिखी है यह की बगाने से य और इसकी lights भी काम नहीं करती है और अगर हम इस key को उतारेंगे तो यह इसकी lights काम करेंगे और इसके जो tires वो भी काम करेंगे तो guys, अब मैं इसकी key remove करता हूँ तो अब मैं आपको इसके बाकी features के बारे में बताता हूँ अब पहले आ जाते हैं हम इसके bonnet में तो यह जो इसका bonnet है यह खुलता है मैं आपको दिखा देता हूँ देखिए और अब इसके पीछे एक boot है जिसपे एक tire provide कर रहा है जो आपने चाहता तक गाड़ियों में देखा होगा मैं आपको दिखा देता हूँ यह भी खुलता है अब हम इसके doors पर आजाते हैं इसके जो दोनो doors हैं यह दोनो sensor वाले हैं अब जैसे ही मैं इसे open करता हूँ तो इसमें light और sound produce होती है यह देखो अगर मैं इसके doors को door से खुलूँगा तो अदग sound और light produce होगी अब यह दोनो doors में काम करता है मैं इस door का भी दिखा देता हूँ यह देखिये और मैं इसको door से खीशता हूँ तो इसमें यह वाली sound भी काम करती है तो जैसे कि मैं इसके bonnet को push करता हूँ तो इससे sound आती है जिससे लगता है कि यह गाड़ी start हो रही होगी लेकिन यह सिर्फ sound है मैं धको फिर से सुनाले तो कर दो गाइ। आपको एक बार बथाना चाहूंगा इस कार को आपको ज्यादा पीछे नहीं ठीचना है क्योंकि इसके अंदर एक स्प्रिंग लगी है वो तूट सकती है और दूसरा यदि आप घर के अंदर खेल रहे हो तो इसकी हेडलाइट तो लुख सकती है कर दो